अरे कृष्णा रादे रादे कैसे आप सब आई होगे आप सब इकुल ठीक होंगे स्वस्त होंगे और फैंट्स ये है ठाकुर जी के आज के शिंगार दर्शन और तो काफी दिनों से बहुत सारे कोमेंट आ रहे थे इस पे इसलिए पगड़ी को लेकर जो मैं ये ठाकुर जी है मैं आप साथ में सारी कीलियर करतूंगी और ये देखे आज लाला ने बहुत आलग सी पगड़ी बंदवाई थी बहुत ही सुंदर लग रहे थे बहुत ही प्यारे से तो चलिए यहां पर हम स्टोकिंग के बारे में देखते हैं कि स्टोकिंग का कितनी लंबाई रहती है तो चलिए घर रहती है छोड़ाई से भी स्ट्रेच होजाती है और लचाशनले के डने सहे और जो इसकी लंबाई रहती है वह आपको 12 इंच से लेकर और में अकोर्डिंग साय थर्टी सिक्स इंच तक भी आती है इसमें लंबाई वैचा तो यह रोल आते हैं आप इसको अपने अकोर्डिंग मेजर्मेंट के अकोर्डिंग कट करवा सकते हैं लेकिन जो मुस्टली आपको कह रहता है यह स्टेशनरी सोप पर भी मिल जाती है क्राफ्ट में यूज होती है मुझे आध है जब हम लोग छोटे थे तो बच्पन में इससे मतलब क्राफ्ट क्या कर देते हैं बहुत सारे फ्लावर बनाते थे अलग अलग तरीके कि कभी अगर हो पाया तो मैं जर सब्सक्राइब कर देदानी जराता है इसके एक पार उंच ईंच रहता है इसका है इकते हैं भी अलीम दीछानां रोग मश्बॉंड के हैं लेती हुँ मैं ट्हाकुर्जी को पगडी बांने के लिए मैं हमेशा ढ Edwards सकते हैं सकते हूं येकिन मानिये मुझे स्टोकिंग की बंधी होई ज्वी पगड़ि इतनी जदा सुंदर लगती है कि मतलब चाहे हामीज ही दो रहती है और इसकी पर्प्र फिटिंग नहीं आती ओर इसकी अब्सक Wooju ने रधानी यह असंने तो ऑने वीडियोंित वीडियोश। आप जानते ही उनका शिंगार हमेशा अलग होता है और वह बहुत ही प्यारा सा सिंगार करवाते हैं इस करें एटाइस्मेंट साफ हों छो सारी एड़ कर सकते हो और मीडियू रखना है तो मीडियम भी रख सकते है यह चीपक जाता है उनके सर के उपर ही तर नहीं है हां जो बिगनर्स हैं उनके लिए यह है कि अगर वो लोग कपड़े के बजा जैसे कहीं बार रहता है कि पट्या बानते हैं कोटन की या मतलब कुछ और यूज करते हैं उनकी पगड़ी बांधने के लिए अगर उसके बजाए आप इस टोकिंग यूज करोगे जो बिगनर्स ह तो चलिए अब हम जल्दी से उनको पगड़ी बांते हैं कि वीडियो बहुत ज़्या लंबा हो रहा है कि आप इसको इसको पगड़ी है वह आप जब ठाकुर जी को आप हेर लगाना चाते हैं तो उसके उपर भी बान सकते हैं और अगर नहीं लगाना चाते हैं तब भी सिगा है यह हम ऐसे पीछे की साइड से लेंगे और बस कुछ भी नहीं करना है यहां से बसना इस तरीके से ऐसे रोल करना है यह देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से कि यह रेखिए बिल्कुल हमेना गोल करना है जो थाकुर女 के सर पर यहां से सुरू करेंगे हम इसको बिल्कुल गोल-गोल बनाना है जैसे ही हमारी 3 layer complete हो जाएंega हैं अब ही हम 4 लेएर पर आ गया है तो इसthest हम se Под आद बा समय अब सर करना है है यह रेखिए और अब यह देखें यह हमारा पाँचवा राउंड है तो इसको ना हमें यहाँ पर अब इस तरीके से इसको हमें लेकर जाना है और जहां से हमने यह देखें यहां से हमने नीचे की साइड किया हुआ है यह देखें जो सबसे पहला यहां पर सरकल था इसको हमने नीचे की साइड किया हुआ है बस अब हमें इसको यहां पर इस तरीके से करना है और बहुत ज़्यादा खीचना भी नहीं है स्टोकिंग को कि कभी आप यह सोचें कि मतलब हमें बहुत ज़्यादा खीच के बानना है नहीं बिल्कुल भी नहीं इसको आप बस नॉर्मल पकड़िए यह देखें जैसे आप पकड़ी की सेप देना चाहते हैं बिल्कुल इसको आप वैसे करते चले जाएं यह देखें बस बीच-बीच में आपको थोड़ इसी यह सेटिंग करनी है और यह देखें और यह देखें फ्रंट साइड से जो पकड़ी का लूख है वह कुछ ऐसा है और बैक साइड से यहां पर कुछ ऐसा है अब जो यह यहां पर है यहां पर हम लोग ठाकुर्जी की पकड़ी में ओल्पिन लगाएंगे ओल्पिन को लेकिन हमें तिर्चा करके लगाना है कि वह त्वाज़ी को किशेको की तरीके सीर लागे को किसी हो ठाकुर्जी को न चूप़े यहां पर लिएख साफ और घंक उजीएक सैंना में चूप़ेगी यहां पर ठाकुर्जी पगड़ी और अखी से ने की धोई पूरी कել्ग और धूरेगी ताकि ठाशोकार्जी के सार में न लगे, एृब आपके उपर है कि आपको इसको कैसे डेक। करना है कि कैसे कि नहीं करना है। आप इसमें जो बहुत होगी को भाल्ते पंगे辦法 सॐ भैड दोती तो नहीं है। तो आपको ये पगड़ी बांदने का तरीका कैसा लगा, कॉमेंट करके जरूर बताईएगा, I hope के जो भी डाउट थे, वो सारे किलियर हो गए होंगे, और अगर इसके बाद भी कुछ है तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं, and thank you for watching, radhe radhe, Hare Krishna,